हेलो फ्रेंड्स आपका गोपाल सिंग ब्लोग में बहुत बहुत स्वागत है तो प्रेंड्स आज मैं आया हूँ कासी आयटी आई जो की सोन भदर के सुकरूत में सीत है और काफी बड़ा यहां पर आटी इस क्राइटिर कांपना की सारी चीज में आपको दिखहने वाला हूं कि आखिर जो कांपना चीजसे गाउल है कौन सी मसीन है तो सारी डीटेल हम इस विडियो में छए करेंगे शारी विन निए बताने वाना हूं तो बने रहे मुणा चलिए शुरू करनाओ फ्रेंज कुछ इस तरह से हम लोग आपको का सी आइट्याई मेंटोर कर चुके थे तो पुछ इस तरह से आप यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से जगह है यहां काफी अच्छी यहां पर सजाओ टर की गई है यहां पर सौर उल्जा का भी यहां पर लगाया गया है आप यह देख सकते हैं तुछ इस तरह से है और यह रही काजी आइटी आई की जो बिल्डिंग है यह है और यहां पर ग्राउंड भी है आप यह देख सकते हैं और यहां पर आज पास में यह खेती भी होती है कई सरसो का फूल अगरा और जो काफी चीजे लगाई गई है और हमारा काफी आई आई पियाई कॉलेज श्कूरुत सोन्भद्र आप ये देख सकते हैं कुछ इस तरह से है कि फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं यहां कि बैंस तो फ्रेंड्स कुछ यह इस तरह से मसीने होती हैं यहाँ पर आई टी आई में तो आप यह देख सकते हैं और जो भी यहाँ पर मसीने हैं उसके नीचे यहाँ पर नाम भी लिखा हुआ है तो आप यह देख सकते हैं कि जो भी मसीन है उसके नीचे यह नाम भी लिखा हुआ है तो जितने भी हमारे स्टुडेंट भाई लोग हैं जो आई टी आई करते हैं उनको इस मसीन के बारे में पता होगा कि यह इस मसीन का क्या यूज है तो आप यह देख सकते हैं तो बने रहे इस चैनल पर और मैं आपको यहां का पूरा आपको दिखाने वाला हूं कि आखिर यहां पर इस इस आइटी आइए में कौन-कौन सी मसीने रखी गही हैं यहां पर काफी सारी सुविधाएं आपको मिले लाएंगी फ्यूटर इलेक्टरिसियन जो भी आइटी आई में समधित जो भी courses आती हैं यहां पर सारे course करा जाते हैं जो की 80 ITI यहां पर जो college का नाम है 80 ITI तो आप यह देख सकते हैं जो भी यह machine है इसके नीचे यहां पर इसका नाम भी लिखा गया है तो एक बार यहां पर जरू संपर करें और यहां पर काफी अच्छी सुविधाय आपको यहां पर मसीने रखी गई हैं जो की जो भी स्टुडेंट हैं जो ITI करते हैं उनको इसके बारे में पता होगा कि यह सब मसीन का क्या यूज है तो आप यह देख सकते हैं वह बहुत सारे ऐसे मोटर्स हैं पर देख सकते हैं किस तरह से हैं मैं आपको दिखादा चलूँगा फ्रें आपको आपको प्रेंज यह जो यहां पर जो मसीने रखी गई है यह कुछ इस तरह से इसका हॉल है आपको देख सकते हैं इस फीटर वर्क्स आप यह फीटर उधर जो है मसीन जो उस वहां से जो पार्ट में रखा हुआ है वह फीटर का है और यह सब जितने सारे मसीन है यहां पर इलेक्ट्रेसियन के लिए है और काफी सारी चीजे इस अलमारियों में रखी गई हैं बहुत सारे चीजे तो इत्तेटर मसीन है यह तो इसे कैसे यूच करना है आप नीचे कमेंडब vacun समी भी बता सकते हैं क अग्स ताकि रिम जहां जितने हैं भी हमारे बीवर्स हैं सब्सक्राइबर हैं उनको फीपता चल सके की से मसीनों को कैसे यूच किया जाता है आप यह देख सकते हैं यह द्रिल मसीन यह भी घ्रील मसीन है तो यह का इसका यूज कैसे होता है तो काफे सारे लोगों को पता होगा जो student है आई टी आई के आपे देख सकती यह कुंसा अब प्रेंच ग्राइंडर है यह तो फ्रेंच एलेप्रोनिक का यह सब सारे समान मैंने आपको दिखा दिया तो चलिए अब फिटर की और हम लोग बढ़ते हैं अगर फिटर में कौन-कौन से मसीने हैं तो आप यह देख सकते हैं कि इधर हमारे सारे फिटर के जो भी मसीने हैं यहां पर जो भी यहां पर सिखाया जाता है फिटर में तो यहां पर सारे मसीने लगभग रखी होई हैं तो आप यह देख सकते हैं लगभग सारे मसीने आपको जो यहाँ पर इसकाषी आइटी में जो की गौवर् clinically है यह यह तो यहाँ पर आपको सारे स्पाह। देखने को मिल जाती है और यह सब सारे फिटर की एंश पर हो कि हुआ है और यह सब कुछ मसीने आप देख सकते हैं इसमें यहां पर कुछ नाम दिखा हुआ है तो आप यहां पर देख सकते हैं कि यह कौन सी मसीन है क्या है तो आप यह देख सकते हैं और यहां पर कुछ इस तरह से कुछ रखी हुई है तो फ्रेंड्स यह सब रही मसीन है तो आपको यह वीडियो कैसा लगा अच्छा लगा तो प्लीज लाइक जरू करिएगा तो मिलते हैं लिए नेक्ट वीडियो में तब तक लिए गुडबाए